आपने बहुत बार देखा होगा जब भी हमें कोई मस्कीटो कट करते हैं हमारे उस एरिया में इचिंग या इरिटेशन फील होता है कभी आपने सोचा है इसके पीछे क्या लोजिक है मैं आपको इस वीडियो में पूरा डिटल्स में बताऊँगा फ्रेंड्स में आपको बतायता हूँ हमें only female मस्कीटो ही बाइट करते हैं male mosquito बाइट नहीं करते हैं और एक बाद जब मस्कीटो हमें बाइट करता है वो हमारे स्कीन के अंदर इंजेट कर देता है उसके साथ साथ ये softnoji skin उसलिए एक one type of saliva हमारे बोडि में इंजेट करता है जिसको result के हमें eating and bumping feel होता है and friends बताता हूँ हमारा body में जो immune system है उसका पार्ट है histamine जो कि इस area में आके white blood cell को बहज के इस area में anti disease create करता है and anti infection create करता है जिसके बज़े से हमें आगे जाके कोई भी infection नहीं होता friends बताता हूँ ये बहुत सारे लोगों को redness भी हो जाता है and fluffy feel होता है and hard हो जाता है उस area में अगर आपको इसके ज़्यादा feel होता है and कुछ भी होता है देन आपके लिए एक solution है मैं आप उसको treatment बताता हूँ आपको क्या क्या करना चाहिए उस area को आप साबून से दो सकते हैं दूसरी तरीके से अगर आपके पास ice cube है उस ice cube को 10 minute तक उसके area में अगर rub करोगे तो भी आप उससे relief पा सकते हैं सबसे important चीज अगर आपके पास baking soda है उसको आप पानी में मिला के उस area में अगर धीरे-धीरे rub करेंगे या simple लगा भी देंगे तब क्या होगा ना उस area में itching नहीं होगे और दोस्तों अगर आपको इतने सारे drama नहीं करना है देन anti-eats cream बहुत जगा में market में available होता है जब भी आपको जरत पड़े आप यूज कर सकते हैं दोस्तों आपको क्या नहीं करना चाहिए उस area में को scratch नहीं करना विकाउज अगर आप scratch करोगे देन वहां पर redness हो जाएगा एंड श्क्रेच से बज़े से infection होने की चांसे ज्यादा बढ़ जाता है फ्रेंड्स आइधिंग आपको पता चल गया होगा कि मस्क्यूटो बाइट करने से हमें इचिंग या इरिटेशन क्यों फील होता है और उससे कैसे बचे थैंक्यू जेहिंद